नमस्कार, स्वागत है आपका इंडिया न्यूज की इस खास पेशकश में जिसका नाम है यादों के झरोखे से, और मैं हूं आपका होस्ट जुबैर खान। यादों के झरोखे के पिटारे से आज मैं समेट कर लाया हूं आपके लिए geetanjali shree से जुड़ी कहानी। हाल ही में geetanjali shree जी को अंतर्राष्ट्रीय बुकर पुरस्कार से नवाजा गया है। उनके हिंदी उपन्यास रेत समाधि के लिए उनको इस अवार्ड का हकदार माना गया है। आपको ये जानकर बेहद खुशी होगी कि हिंदी लेखिका geetanjali shree का उपन्यास किसी भारतीय भाषा में लिखी गई वो पहली किताब है जिसने अंतर्राष्ट्रीय बुकर पुरस्कार जीता है। इस तरह से सम्मान पूरे देश के लिए मायने रखता है, लिहाजा इसकी अहमियत और ज्यादा बढ़ जाती है। उनकी रेत समाधि का इंग्लिश ट्रांसलेशन जानी मानी अनुवादक डेजी रॉकवेल ने किया है, जो टूंब ऑफ सैंड के नाम से प्रकाशित हुई है। दरअसल इसमें एक बुजुर्ग महिला की कहानी है जो अपने पति की मौत के बाद मुश्किलों में घिर जाती है। फिर एक दिन वो पाकिस्तान जाकर उन्नीस सौ सैंतालीस के बंटवारे के वक्त के अपने दुख और सदमे का सामना करने का फैसला करती है। इस दौरान एक महिला और मां होने के नाते उस पर क्या क्या गुजरती है, इसी किताब में उसकी दास्तान है। बुकर पुरस्कार से सम्मानित होने के बाद अपनी अनुवादक डेजी रॉकवेल के साथ geetanjali shree ने मंच पर पहुंचकर वहां बैठे तमाम लोगों को संबोधित करते हुए कहा कि मुझे कहा गया था कि ये लंदन है और यहाँ हर तरह से तैयार रहना चाहिए। यहाँ बारिश हो सकती है, बर्फ गिर सकती है, बादल हो सकते हैं, धूप भी खिल सकती है और बुकर भी मिल सकता है। मैं तैयार होकर आई थी, लेकिन शायद अब तक तैयार नहीं हूं। मैं अभिभूत हूं। मैंने कभी बुकर का सपना नहीं देखा था, कभी नहीं सोचा था कि ये मुझे मिलेगा। ये बहुत बड़ी उपलब्धि है। मैं हैरान हूं, खुश हूं और विनम्र हूं। मेरी पिचानवे साल की मां का आभार जो भारत से मेरे लिए तालियां बजा रही है। मैं मेरे पति सुधीर, परिवार और मित्रों की भी शुक्रगुजार हूं। सबसे इंपॉर्टेंट बात जो मैं कहना चाहती हूं वो ये कि यहां हम सबके बीच बुकर को लेकर कोई कंपटीशन नहीं है। मैं यहां एक्सीलेंट लोगों के बीच में खड़ी हूं। ये सिर्फ तकदीर का ही कमाल है कि इस मुहूर्त में मुझ पर ये रोशनी पड़ी है और मैं चमक उठी हूं। इस पल में भाग्यशाली और सम्मानित महसूस कर रही हूं। geetanjali shree जी बड़ी बेबाकी से ये कहती हैं कि सदियों से औरत को जैसे गढ़ा गया है, उसकी बहुत सी सीमाएं और सरहदें बनाई गई है। ये होती है औरत, ऐसा होना चाहिए औरत को। सरहद और सीमा तो उसकी पर्सनैलिटी में बहुत मायने रखती है, लेकिन जब सरहदें और सीमा है तो उन्हें लांघना भी बहुत मायने रखता है। औरत होना ही एक तरह से सरहदों में बंधना है। वही आपको उसे लांघने को भी उकसाता है और उसे लांघ कर कहीं और निकला भी जा सकता है। वो कहती है कि माएँ तो बेहद महत्वपूर्ण होती ही हैं, एक औरत होने के नाते मैं औरतों के जीवन को अपने तरीके से समझती हूँ। कुछ चीजें होती हैं जो आपके या अपने करीबों के तजुर्बों से निकलकर सामने आती है। लेकिन ये भी देखिए कि मेरा उपन्यास हमारा शहर उस बरस में मैंने हिंदू मुसलमान पर लिखा है, तो मेरी कल्पना में, मेरे एक्सपीरियंसेस में, मेरी जिंदगी में जो कुछ भी खास लगता है वही मेरे लेखन में आता है। गीतांजलि जी खुले जहन से ये कबूल करती हैं कि वो भारत में रहकर हिंदी में काम करती हैं। उन्होंने कभी भी बुकर प्राइज के बारे में सोचा नहीं था। वो साफ अल्फाज में कहती हैं कि मेरे लिए सब बहुत दूर की बात थी, जैसे किसी और दुनिया की। जब मुझे खबर मिली कि मैं लॉन्ग लिस्ट में हूं तो मुझे उसकी अहमियत भी नहीं पता थी, बस नाम सुना था। फिर लोगों के फोन्स आने लगे और मेरे काम के बारे में लिखा जाने लगा। तब धीरे धीरे समझ में आया कि ये वाकई बहुत बड़ी बात है। जब तक शॉर्ट लिस्ट में आई तब तक इसके मायने पूरी तरह से समझ चुकी थी। क्या आपके बुकर पुरस्कार से हिंदी किताबों के बाजार को मदद मिलेगी? इस सवाल के जवाब में geetanjali shree कहती हैं,
जब कुछ ऐसा होता है और आप रोशनी की जद में आ जाते हैं तो वो रोशनी फिर आपके आसपास भी पड़ती है। इस समय हिंदी साहित्य जगत पर वह रोशनी पड़ रही है, तो यह ख्याल आ गया है कि हिंदी में भी कुछ है। हिंदी के साथ साथ दूसरी भारतीय भाषाओं को लेकर भी जिज्ञासा और क्रेज तो जाहिर है बड़ा ही होगा, लेकिन यह याद रखना चाहिए कि लेखन का काम अपने आप में बहुत शांत और प्राइवेट है। लेखन वैसे ही चलता रहेगा जैसे आज तक चलता आया है, चाहे वो इतना सामने लाया जा सके या नहीं। मैं बुकर फाउंडेशन और ज्यूरी को धन्यवाद देना चाहूँगी कि उन्होंने इस किताब को चुना। रेत समाधि tomb of sand एक शोक गीत है उस दुनिया का जिसमें हम रहते हैं, एक ऐसी ऊर्जा जो उम्मीद की किरण जगाती है। बुकर सम्मान के बाद इस किताब की पठनीयता और बढ़ेगी। जब से किताब बुकर के लिए नामांकित हुई है, जो कि हिंदी में मूल रूप से लिखी गई, इसका माध्यम बनना खुशी की बात है। लेकिन मुझे बेहद खुशी हो रही है ये बताते हुए कि मेरे और इस किताब के पीछे हिंदी और दक्षिण पूर्व एशिया की बाकी जुबानों का पूरा का पूरा रिच लिटरेरी ट्रेडिशन है। मैं अपने हिंदी और अंग्रेजी प्रकाशकों का आभार व्यक्त करना चाहूँगी। हम लोग डेजी के बिना आज यहाँ तक नहीं पहुँच पाते, जिन्होंने इसका अंग्रेजी अनुवाद कर आप सबके सामने रखा। डेजी का बहुत आभार। इसके साथ ही मैं अपने फ्रेंच अनुवादक एनिमांटो की आभारी हूँ, जिन्होंने सबसे पहले ये किताब पढ़कर इसके फ्रेंच ट्रांसलेशन का फैसला लिया था।
भारत में किताबों के बाजार पर geetanjali shree कहती हैं कि याद रखिए कि भारत के हिंदी बोलने वाले इलाके काफी गरीब भी हैं, पढ़ाई लिखाई की दिक्कत है, पढ़े लिखे भी हैं और अनपढ़ लोग भी हैं।
केरल जैसे सौ फीसदी साक्षरता वाले राज्य की तुलना करें तो वहां के लोगों में लिटरेचर को लेकर खासी जागरूकता है। वैसी हिंदी भाषा क्षेत्रों में नहीं मिलेगी। लोग पढ़ना तो चाहते हैं और ये भी कि उन्हें और चीजें मिले पढ़ने के लिए, लेकिन लाइब्रेरी जाकर पढ़ना सबके लिए आसान बात नहीं है। तो यादों के झरोखे के इस एपिसोड में आज बस इतना ही। अगले एपिसोड में फिर उठाएंगे हम पर्दा किसी और सेलिब्रिटी से जुड़ी उस कहानी से जो दिलचस्प तो है ही, साथ ही मजेदार भी। साथ ही हाँ, आज के हमारे इस शो के बारे में क्या ख्याल है? आपके बेशकीमती फीडबैक्स का हमेशा की तरह हमें रहेगा इंतजार। तो फिलहाल मुझे दीजिए इजाजत, नमस्कार।
अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें और हाँ, बेल आइकन को दबाना ना भूलें ताकि आप तक वीडियो का नोटिफिकेशन पहुंचता रहे। देखते रहिए India News Entertainment.